जय हो चाचा जी साधू जी हाँ अब अगली अरजी की ओर जब तक इनकी अरजी स्वीकार हो रही तब तक गुरु कृपा से बागे सुरहनमान जी के कृपा पुर्षाद से अंगली अरजी जो स्वीकार होने जा रही उस पर चरचा राम कहो, सादू जी सीता राम कहो, गुरू जी सीता राम कहो, दौनों हाथ उठाके बोलो बागे सरधाम की, सन्यासी बाबा की, पन्मेल मुंबई के समहा कुम्भी की, जै हो जै हो दादा जी. बिजे, दरबार में, यहाँ पर एक बिजे नाम का बालक बैठा हुआ है, तौलिय डाले, आजाए, आजाए, यस, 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 नजदी काएं बेहन, कहां से इस तरफ मू करें, क्या नाम है आपका? अच्छा, आपने यहाँ किसी को बताया था, बिजए तो नहीं किसी ने पूछा, कहां से हो आप? उडाला, मुंबई में यह हैं. नहीं, कल केवल कथा थी, दरबार आज लगा, क्या समाधान चायते हैं आप, पूछें. छीख है, डॉक्टर को नहीं आपने दिखाया? चलिए, एक प्रशन और पूछें, यह तो आपके पती की चर्चा है, हमारे इसमत पती की आई. पती बीमार कैंसर नामक रोग बना है, तीसरे स्टेज पर है, बहुत गंभीर आलते, खाने पीने में समस्या बनी हुई है, तबियत ठीक नहीं रहती, लगातार परेशान ओपरेशन भी करवा चुकी है, आराम नहीं लगा है, बरतमान ने डॉक्टर ने इलाज कह दिया, भ तो दबाई कहां चला लएंगे, ताटा मेमोरियल, घर में बिगन भी बना रहता है, दूसरी योजी आपने घर की भी लगाई बात बिल्कों सही है, प्रियोग है, आपका जो मकान है, मकान पर ही प्रियोग हुआ है, ये 2018 में प्रियोग हुआ था, 2018 से ही उठापटक जादा बनी हुई है, और दो वर्स में यह हावी हो गया, प्रभाव सील जादा हो गया, और आपका जो कौने की तरफ में कमरा है, कौने की तरफ में कमरा है, वहाँ दो इस्थान है, लेकिन आपका कौने की तरफ में कमरा है, जहां उसी के पास में भगवान जी का इस्थान है, उसके बगल में है, ये मकान के अंदर नहीं, ये बाहर है, ये देवस्थान है, दक् कि तरफ में आपके मकान से लगा हुआ ब्रक्षव है वो बरम देव का पीपल का ब्रक्षव है भगवान संकर का इस्थान लेकर उसी से यह जो कमरा है यहाँ पर कौने की तरफ दूस्परभाव बहुत जादा हुता जिसका लक्षण हम बता देते हैं दुर्गंद बहुत आत हैं अब नहीं होगा आशिरवाद कोई संदे लो बेहना अब भभूती वहां से ले लें आए हुए हैं पती आपके बेहन आपके पती आए हैं कहां है उनकी मुठी बंदवा दीजे जाओ बेहन नहीं नहीं बगवान अंगला वहीं बैठार दो दादा सामने साधू जी